आमनेकुम क्लास 7 I hope you are fine in second term lecture 6 chapter 8 mining and industry हमारा second term syllabus का ये last chapter है class I hope आपको previous lecture समझाए होंगे और आपने याद भी किया होगा काम आज जो मैं जिस topic को आपको read करवाने जा रही हूँ Mining as an industry Mining किसे कहा जाता है और industry term तो आपने पहले भी industry वाले chapter से समझी होगी Mining mean कान कुनी चीजों को minerals को extract करना from underground the earth जमीन के नीचे से मतलब minerals को निकालना extract करना और खुदाई करना उनकी तो उनको extract करना निकालना mining के लाता है कान कुनी के लाता है Mining as an industry कान कुनी किस तरह से एक सनत एक industry बन जाती है और आपको industry का भी class पता है कि industry में हम investment करते हैं हम goods and services बनाते हैं उनकी production करते हैं to make earn profit मनाफ़ा कमाने के लिए पैसा कमाने के लिए हम industry के establishment करते हैं तो आज हम mining chapter पर रहे हैं Mining किस तरह एक industry बन सकती है और ये किस तरह पाकिस्तान की economy में एहम role एक एहम किरदार अदा कर रही है extraction of valuable extraction मतलब निकालना जेरे जमीन minerals को निकालना बाहिर extraction of valuable minerals कीमती minerals मादनियात को and other materials और दूसरी मादों को from the earth जमीन से is called mining what is mining? mining की क्या definition है class extraction of valuable minerals कीमती मादनियात और कीमती मादों को पाकिस्तान को with innumerable मतलब लातादाद ट्रैयर खिजाने of minerals मादनियात के लातादाद खिजाने में अता किये हैं like call, marble, iron, gypsum, etc. ओके अल्ला ताला ने पाकिस्तान को पाकिस्तान के सर्जमीन में ऐसी चीज़े चुपिंग हैं जो हमारे लिए किसी ट्रैयर किसी खिजाने से कम नहीं Miners, Miners mean जो mining करने वाला कान करनी मतलब जो जेर जमीन चीज़ें को निकालने वाले को Miners कहा जाता है Miners explore, निकालते हैं, explore करते हैं, find करते हैं These hidden Trayeur, इस छुपे हुए Trayeur खिजाने को From Earth जमीन से, which are then used in various industries फिर वो जो छुपा हुआ, hidden Trayeur है, वो जो Minerals है वो हमारी industry, बहुत ज़्यादा है industry में as a raw material उस होता है Some people in deep latures of Blotistan and Potohar are engaged in mining Engaged, जुड़े हुए हैं, mining से हमारे जो सता मुर्तफा और Blotistan के areas है वहां के रहने वाले ज्यादा तर लोग mining के कानकनी के शुबे के साथ मुंसली के engaged हैं, जुड़े हुए हैं It is regarded, इसको इस तरह लिया जाता है as an industry and an important source of employment जो कानकनी करेगा, जो माइनिंग करेगा, माइनर जो होगा वह employee बन जाएगा, उसका मुलाजिम बन जाएगा It means के इससे मुलाजमत भी हमें मिलेगी and progress of national economy हमारी economy की, हमारी जो कौमी मौशियत है वह बहुत अच्छी हो जाएगी इससे के हम जो extraction करेंगे, जो minerals, material हम extract करेंगे, निकालेंगे वह हम industry में use करेंगे, उसको extract करते हुए जो हमें labor चाहिए, उनको jobs मिलेंगी उसके इलावा वह जो extraction करेंगे, minerals और material की वह इंडस्ट्री में इस्तमाल होगा, इंडस्ट्री लिस्ट जो product त्यार करेंगे वह within country और outside the country वह उसको sell out करेंगे और money earn करेंगे, money के साथ, पैसे के साथ as well as foreign exchange भी earn करेंगे तो इससे हमारा जो national economy का level है वो improve होगा अगर ये काम smoothly management के साथ, proper management के साथ होता है next topic जो syllabus में, government syllabus के मताबिक, role of minerals and power resources in the economy of a country एक मुल्क की, class, एक मुल्क की economy में, minerals और power का क्या किरदार है, role of minerals and power resources in the economy of a country एक मुल्क की मौशियत में, मौशियत का मतलब ये होता है कि किसी country में, किसी country किसी मुल्क का infrastructure, roads, railway system कैसा है वहाँ पर employment level क्या है, वहाँ पर poverty का क्या level है, गुर्बत का, education की सारी चीज़े हमारी economy को show करती है जो के फिलहाल हमारी पाकिसान की economy बहुत जादा downfall की तरफ है तो minerals मादनियात का और power resources का, क्या किरदार है हमारी economy को बहतर बनाने में, ये किस तरह से हमारी economy को improve कर सकते है In present industrial age, आज के सनती दोर में, minerals have an essential एहम, essential mean एहम role in the industrial and economic development of a country के एक मुल्क की मौशी और सनती तरकी में मादनियात बहुत एहम किरदार अदा करती है They are important for economic development, ये हमारी मौशी तरकी के लिए an affluent society हमारी society को healthy, healthy mean अमीर बनाने में हम किरदार अदा करती है What is important is to take full advantage of them to steer the national economy toward affluence अपनी हमारी economy को एक level में लाने के लिए, एक healthy, economic development के level लाने के लिए ये किस तरह से हम इनसे फाइदा उठा सकते है हम किस तरह से इनसे फाइदा उठा सकते है Minerals are used in industries as raw materials जो मादनियात है, वो industries में as a raw material भी यूज होते है machines को चलाने के लिए हम जो minerals, जो हमारी power resources है, जो हमारी power resources है, energies है वो हम अपनी machine को चलाने के लिए इस्तमाल करते है like coal है, gas है, और भी चीज़े हैं जो हम अपनी industries को, सनतों को चलाने के लिए इस्तमाल करते है Among them, iron is of utmost importance, सबसे ज़्यादा एहमियत रखता है oil, coal and natural gas provide energy to industry, अभी मैंने बात की आपके सामने के सनतों को, सनतों की machine को electricity power को चलाने के लिए oil, coal and natural gas provide की जाती है ताके वो machinery run out कर सके, ओके class I hope आपको role of minerals and power resources in the economy of our country समझाया होगा, कि किस तरह minerals और जो power resources हैं वो industry को as well as economic development में किस तरह हम करदार एदा करते हैं, आप इसको याद करें, इसको लिखें, जो spelling में स्टेक होती है class उसकी correction करें, okay, Allah आफिस